आपके घर में एक तिजोरी है। कोई चोरी करने की कोशिश करता है, पर तुरंत ही आपका micro:bit से बना अलार्म बज उठता है और चोरी नहीं होती। आपके घर पर सब लोग गर्मी की छुट्टी में बाहर गए हुए हैं। आपके घर में micro:bit मोशन सेंसिंग अलार्म लगा हुआ है। घर पर कोई घुसने की कोशिश करता है, तुरंत ही अलार्म बजता है और साथ ही रेडियो सिग्नल से लोकल पुलिस स्टेशन को खबर भी पहुँच जाती है और वो तुरंत ही पुलिस की गाड़ी आपके घर भेज देते हैं। आपके घर पर पानी की बड़ी समस्या है। काश जब भी पानी की टंकी में पानी खत्म होने लगे आपको एकदम पता चल जाए और टंकी के ओवरफ्लो करने से पहले भी आपको सूचना मिल जाए। micro:bit में वाटर सेंसर लगाकर आप ऐसा यंत्र बना सकते हैं। टंकी में पानी जैसे ही 10% से कम होगा अलार्म बज जाएगा और जब टंकी 85% भर जाएगी तब भी अलार्म बज जाएगा। यही नहीं, आप अपने micro:bit को इंटरनेट से जोड़कर ये डाटा थिंग स्पीक वेबसाइट पर भेज सकते हैं। micro:bit इंटरनेट से कनेक्ट होकर थिंग स्पीक वेबसाइट को डाटा रियल टाइम भेजता है, जहां आप इस डाटा को सुंदर चार्ट्स में देख सकते हैं और डाटा को विश्लेषण के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। और फिर थिंग स्पीक वेबसाइट को if this then that I F T T T website से लिंक करके जब भी टंकी में पानी कम हो आप अपने को ईमेल या एसएमएस से भी सूचना भेज सकते हैं। ये दुनिया है micro-controller, यानी बहुत छोटे और सस्ते कंप्यूटर्स, सेंसर्स और इंटरनेट ऑफ थिंग्स की। micro:bit के इस संसार में आपका स्वागत है। इस वीडियो श्रृंखला में हम micro:bit की प्रोग्रामिंग करना सीखते हुए कुछ मस्त प्रोजेक्ट्स बनाएंगे। तो micro:bit के बारे में थोड़ा समझते हैं। 1980s में यूनाइटेड किंगडम की बीबीसी सेवा ने बीबीसी माइक्रो नाम का एक पर्सनल कंप्यूटर बनाया था ताकि देश में कंप्यूटर लिटरेसी को बढ़ावा दिया जा सके। 2016 में computers, sensors, robotics, internet of things आदि से बच्चों को परिचित करने के लिए बीबीसी और अन्य संस्थाओं ने मिलकर micro:bit निकाला, जो करोड़ों की संख्या में फिर यूके में सेवेंथ और एट्थ क्लास के बच्चों को मुफ्त बांटा गया।
आर्डुइनो और रास्पबेरी पाई दो और मशहूर माइक्रो कंप्यूटर्स हैं जो micro:bit से ज़्यादा पावरफुल हैं। पर अगर आप माइक्रो कंट्रोलर्स की दुनिया में नए हैं तो micro:bit शुरुआत करने के लिए एक अच्छा यंत्र है क्योंकि इसको प्रोग्राम करना सरल है। अगर आपने मेरे स्क्रैच के वीडियो ट्यूटोरियल्स देखे हैं तो आपके लिए micro:bit में शुरुआत और आसान हो जाएगी क्योंकि स्क्रैच का एक एक्सटेंशन यूज करते हुए आप micro:bit को स्क्रैच में भी प्रोग्राम कर सकते हैं। मगर माइक्रोसॉफ्ट की मेक कोड सॉफ्टवेयर micro:bit की प्रोग्रामिंग करने की ज़्यादा पावरफुल सॉफ्टवेयर है, जिसमें आप स्क्रैच की तरह visual block based drag and drop coding करते हैं। आप micro:bit की प्रोग्रामिंग जावास्क्रिप्ट और पाइथन में भी कर सकते हैं। यानी micro:bit में शुरुआत विजुअल ब्लॉक बेस्ड प्रोग्रामिंग से करते हुए आप जावास्क्रिप्ट और पाइथन भी सीख सकते हैं। भारत में micro:bit और इससे जुड़े सेंसर्स, मोटर्स इत्यादि आसानी से मिल जाते हैं। वीडियो बनाते वक्त micro:bit ऑनलाइन लगभग पंद्रह सौ रुपए का मिल रहा है। ध्यान दीजिएगा कि हाल ही में micro:bit वर्जन टू निकला है, जिसमें वर्जन वन से कुछ अधिक फीचर्स हैं, जैसे ऑनबोर्ड स्पीकर, ऑनबोर्ड माइक्रोफोन इत्यादि। मगर आप शुरुआत दोनों में से किसी भी वर्जन से कर सकते हैं, वन या to. Make code for micro:bit में आपको एक सिमुलेटर भी मिलता है, तो अगर आपके पास micro:bit नहीं है तब भी आप कई प्रोग्राम्स लिखकर उन्हें सिमुलेटर में टेस्ट कर सकते हैं। micro:bit से फेमिलियर होने के लिए वीडियो खत्म करने से पहले मेक कोड में एक इलेक्ट्रॉनिक डाइस बनाने का सरल सा प्रोग्राम लिख डालते हैं। मेक कोड की वेबसाइट का यूआरएल है makecode dot microbit dot org. यहाँ आके हम एक नया प्रोजेक्ट शुरू करते हैं और हम इस प्रोजेक्ट का नाम देते हैं डाइस। शुरुआत में हमारे को ये इंटरफेस मिलता है और यहाँ पर हमारा ये लेफ्ट हैंड साइड में सिमुलेटर है। तो अगर आपके पास micro:bit नहीं भी है तब भी आप कई सारे प्रोग्राम्स लिखकर इस सिमुलेटर में ट्राई कर सकते हैं। तो हम इलेक्ट्रॉनिक डाइस बनाने के लिए इनपुट में जाएंगे और हम यूज करेंगे ऑन शेक। micro:bit में कई सेंसर्स ऑन बोर्ड लगे हैं और एक सेंसर है एक्सेलरोमीटर का। जैसे आपके फ़ोन में भी एक्सेलरोमीटर लगा होता है, इसीलिए आपके फ़ोन को पता चलता है कि जब आप उसकी ओरिएंटेशन बदलते हैं लैंडस्केप से पोर्ट्रेट, तो फ़ोन का इंटरफेस अपने आप बदल जाता है।
जब हम ये ऑन शेक का प्रोग्रामिंग ब्लॉक इस प्रोग्रामिंग विंडो में ला रहे हैं तो हमारे सिमुलेटर में ये शेक बटन आ गया है और हम अपने सिमुलेटर को शेक करके देख सकते हैं। हम, हमारा प्रोग्राम जो है वो बहुत सरल है। हम चाहते हैं कि जब हम अपने micro:bit को शेक करें तो वो रैंडम में वन से लेके सिक्स के नंबर्स जो है वो जनरेट करे, क्योंकि जो आपका डाइस होता है वो आप ऐसे ही करते हो कि आप उसको हिलाते हो और फेंकते हो और रैंडम में कोई नंबर आ जाते हैं। तो इसके लिए हम बेसिक में जाके हम कह रहे हैं कि शो नंबर, इसको हम ड्रैग करके यहाँ डाल रहे हैं और फिर हम मैथ में जा रहे हैं और मैथ में जाके हम कह रहे हैं pick a random number between one and six और इसको हम शो नंबर में डाल रहे हैं। तो अब हमारा जो सिमुलेटर है ये तैयार हो गया है और अगर अब हम इसको शेक करते हैं तो ये रैंडम में नंबर्स जनरेट करेगा बिटवीन वन एंड सिक्स। तो इस तरीके से हमारा ये इलेक्ट्रॉनिक डाइस का प्रोग्राम बन गया। ये केवल एक लाइन का कोड है और MakeCode यूज करते हुए आप micro:bit में block based drag and drop programming से इसी तरीके के कई सारे बहुत सिंपल पर बहुत ही अच्छे प्रोग्राम लिख सकते हैं। आने वाले वीडियोस में हम इस तरीके के और प्रोग्राम्स लिखना सीखेंगे जो कि हम सिमुलेटर में ट्राई कर सकते हैं और कुछ प्रोग्राम्स लिखेंगे जिनके लिए हमें micro:bit की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि सेंसर बेस्ड साइंस के प्रोजेक्ट्स बनाना या इंटरनेट ऑफ थिंग्स के प्रोजेक्ट्स बनाना, रोबोटिक्स के प्रोजेक्ट्स बनाना इत्यादि।